हेलो एवरीवन, वेल्गम टू माय चैनल, सो गाइस, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सर्दियों की स्पेशल तिल पट्टी, जिसे हम तिल की गजग भी खहते हैं, ये तिल पट्टी बहुती कम इंग्रिडियेंस से जटपड बनकर तैयार हो जाती है, जब भी आपका खाने का मन करें, आप इसे तुरंद बना कर भी खा सकते हो, आओ चलो तिल पट्टी बनाना स्टार्ट करते हैं, तिल पट्टी बनाने के लिए हम सबसे पहले एक पैन लेंगे, उसमें एक कटोरी तिल डालेंगे, तिल को हम लगातार एक मिनिट के लिए चलाते करेंगे गैस का फ्लेम हम मीडियम लो रखेंगे एक मिनिट हो चुका है तिलों में इसी चटकने की अवाज आने लग गई है अब हम इस स्टेज पर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और तिलों को एक प्लेट पर निकाल लेंगे इसके बाद हम उसी पैन में एक कटोरी चीनी डालेंगे हमें चीनी और तिल दौनों का रेश्यू एकदम बराबर रखना है चीनी को हम लो फ्लेम पर केर्मलाइज करेंगे इसे के साथ हम चीनी में आदा चमश नीम्बू का रस डालेंगे हम नीम्बू का रस इसलिए डाल रहे हैं ताकि चीनी क्रिस्टलाइज ना हो 3-4 मिनिट हो चुके हैं चीनी करमलाइज होने लग गई है अब हम इसे मिक्स करेंगे और लगाता चलाते रहेंगे चीनी को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम इसमे रोश्टेट तिल डाल का अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे गाईज हमें तिल और चीनी का रेशु एकदम एक्वल रखना है तिल को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है इसके बाद हम एक बोर्ड लेंगे गाईज अगर आपके पास बोर्ड नहीं हो तो आप फ्लैप पर भी बना सकते हो बोर्ड पर हम थोड़ा सा ओईल लगाएंगे बोर्ड को हम ओईल से अच्छे से ग्रिस कर लेंगे और बेलन को भी हम ओईल से अच्छे से ग्रिस कर लेंगे इसके बाद हम मिक्स्चर को जल्दी से बोर्ड पर डालेंगे क्योंकि मिक्ष्या ठंडा होने के बाद जमने लग जाता है अब हम एक फ्लैट कटोरी लेंगे उस पर भी हलका सा ओईल अपलाय करेंगे इसके बाद हम कटोरी की हेल्प से तिल पट्टी को फैलाएंगे आप इसको जो भी सेप देना चाते हो और जितना पतली या मोटा बनाना चाते हो उस हिसाब से फैलाईए गाइस देखिए मैंने इसे राउन सेप में कटोरी की हेल्प से फैला लिया है हम तिल पट्टी को और भी सुन्दर और टेस्टे बनाने के लिए इसके उपर चॉप किये हुए पिस्ता और काजू स्प्रिंकल करेंगे अब हम इसे बेलन की हेल्प से हलका हलका दबाएंगे जिससे की जो ड्राइफ फूट से अच्छे से चिपक जाए इसके बाद हम एक चाकू लेंगे और चाकू पर हलका सा ओईल अपलाएंगे अब हम चाकू की हेल्प से तिल पट्टी को स्क्राइर सेप में काटेंगे आप इसी कोई भी सेप में काट सकते हो हम तिल पट्टी को गरम गरम ही काटेंगे क्योंकि ठंडा होने के बार तिलपट्टी टाइट हो जाती है और इजीली नहीं कर पाती है गाईज हमने तिलपट्टी को स्क्वेर सेप में काट लिया है अब हम इसे 4-5 मिनिट के लिए ठंडा होने देंगे चार-पाच मिनिट हो चुके हैं तिलपटी अच्छे से ठंडे हो चुकी है अब हम तिलपटी को चाको की हेल्फ से बोर्ण पर से हटाएंगे गाइस देखिए ओईल लगाने से तिलपटी कितनी इजिली निकल रही है और देखने में भी कितनी सुन्दार लग रही है आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक और शियर चरूर करें आप मुझे फेस्बुक पर ये फॉलो कर सकते हैं इसका लिंक आपको डिस्ट्रिप्शन में मिल जाएगा अगली मुलाकात होगी एक नई रेसिपी कैसार इसका लिंग कि आमपको डिंग्यों स्टत्स्ट्रिप्ट्स Igा उुवटrative यज्ट आपको में में मुलाकात हैं आपको उपको श्रेण है झाल झाल